देखो, अभी आप ऐसे मुकाम पे खड़े हो जहाँ पे आपने क्या किया है, तो बायोलॉजी का पढ़ाई किया है, अब तक कुछ ना कुछ तो आपने पढ़ाई होगा, लेकिन उसको रिवाइज कैसे करें वो समझ में नहीं आ रहा, कंसेप्ट याद नहीं रह रहे। तो हमें सर कुछ ऐसा प्लान बताइए कि अगले तीस दिन तक हम क्या करें, डेली हम कितना पढ़े और वो करके हमको नाइन्टी अबो मार्क्स लाने हैं, तो वो प्लान बताइए। बहुत सारे स्टूडेंट की रिक्वेस्ट थी तो उसके ऊपर ये वीडियो है। देखेंगे class twelve biology thirty days wise plan, thirty day day wise plan, मतलब तीस दिन, अगले तीस दिन अगर आपने हर एक डे में जो मैं बता रहा हूँ वो अगर फॉलो किया तो डेफिनेटली आपका स्कोर आएगा। और ज़्यादा घंटे पढ़ना नहीं है, ठीक है। बायोलॉजी में हार्डली हार्ड दो घंटे की पढ़ाई है बस, बाकी कुछ नहीं। दो घंटे हर दिन अगर आपने दो घंटे पढ़ा अगले तीस दिनों तक, तो मेक श्योर आपको पढ़ना है यहाँ पे सिक्सटी घंटे, ठीक है, साठ घंटे आपको पढ़ना है। और ये साठ घंटे तय करेंगे कि आपको नाइन्टी अबो परसेंटेज आएंगे, क्योंकि अब तक आपने जो पढ़ाई की है वो एकदम बढ़िया है, लेकिन अब मेन टाइम पे अगर आपने अच्छे से प्रिपरेशन नहीं किया, वो फ्लो को मेंटेन नहीं किया, तो यहाँ पे अगर आप डिस्टर्ब हो गए तो आपका स्कोर भी ख़राब आ जाएगा। तो ये चीज़ ध्यान में रखना है और आपकी वही प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमने ये वीडियो बनाया है, class twelfth biology thirty days day wise plan. हर एक दिन आपको क्या करना है वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ हम MHT-CET का कोर्स भी इस साल लॉन्च कर रहे हैं और स्टडी मटेरियल अगर आप चाहते हो बोर्ड एग्जाम के लिए तो डिस्क्रिप्शन में ऐप की लिंक है, Biostudy App को डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। चलो फिर अब यहाँ पे सीधी सीधी बात है, देखो ये आपके लिए मैंने एक चार्ट बनाया है जिसका आप क्या कर सकते हो, स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो या फिर ये एज it is आप बना भी सकते हो, ठीक है, एक पेज पे। तो क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। देखो आपको जो बायोलॉजी में कितने चैप्टर है वो पहले समझते हैं। देखो first, second, third, fourth, fifth, six, seven, ठीक है, ये आप देख सकते हो। टोटल जो आपको चैप्टर है वो हम देखते हैं वो है पंद्रह चैप्टर, ठीक है। और दिन हमारे पास कितने हैं, तीस दिन है, ठीक है, तीस दिन है सर, पंद्रह चैप्टर है। तो देखो क्या करना है, डे वन की बात करते हैं तो पहला दिन डे वन, तो डे वन में और डे टू में दो दिन में एक चैप्टर आपको कंप्लीट करना है। देखो सबसे पहले चैप्टर वन, चैप्टर वन, ठीक है, पार्ट मतलब फिफ्टी परसेंट चैप्टर पहले दिन, दूसरे दिन फिफ्टी परसेंट। तो तीस मिनट आपको क्या करनी है, उसकी थियरी रीड करनी है, थियरी रीडिंग, ओके, क्योंकि आपने ऑलरेडी थोड़ा तो उससे पढ़ाई है, वन शॉट वीडियोस आप हमारे देख ही रहे हो, तो आपको क्या करना है, सिर्फ थियरी रीडिंग करनी है तीस मिनट। थियरी रीडिंग होने के बाद दस मिनट आपको डायग्राम की प्रैक्टिस करनी है उस चैप्टर में। इस चैप्टर फर्स्ट में पहले आधे पोर्शन में जो डायग्राम है उसकी प्रैक्टिस करो, ठीक है, जैसे कि एनाट्रोपस ओव्यूल, जैसे कि टीएस ऑफ एंथर। तीस मिनट में आपको क्या करना है, थियरी रीडिंग करना है, दस मिनट आपको डायग्राम प्रैक्टिस करनी है, जो चैप्टर फर्स्ट है उसका आधा पार्ट, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, थ्री क्वेश्चंस की आपको राइटिंग प्रैक्टिस करनी है, राइटिंग प्रैक्टिस, क्वेश्चन आंसर।
तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उसकी क्या करनी है आपको, क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो हमने डाल दिया है चैनल के, आप वीडियो सेक्शन में जाओगे तो दिख जाएगा आपको। हर एक चैप्टर के ऊपर हमने वो आईएमपी टॉपिक्स और उसमें ही कौन से सवाल पूछे जाएंगे वो भी मैंने आपको बताया। तो वहाँ से कोई भी तीन सवाल पिकअप करने हैं। तो सबसे पहले दिन मैं मैं क्या करूँगा, चैप्टर फर्स्ट जो है वो शुरू करूँगा, उसमें आधा पार्ट में रीड करूँगा, आधे पार्ट में जो डायग्राम है दस मिनट उसकी प्रैक्टिस करूँगा और राइटिंग प्रैक्टिस जो है आपको बीस मिनट करनी है। मतलब टोटल टाइम अगर देखते हैं तो सिर्फ एक घंटा आपको पढ़ना है। शुरुआत में मैं आपको दो घंटे बोल रहा था, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक घंटा आपको पढ़ना है, ये चीज़ ध्यान में रखनी है। तो तीस दिन के लिए अगर आपने तीस घंटे अगर अच्छे से पढ़ाई किया, कंसिस्टेंसी के साथ फॉलो किया, तो डेफिनेटली आपका स्कोर आएगा। ठीक है, बहुत ईजी स्टेप में मैंने इसको डिवाइड किया, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है क्या ये? नहीं सर, बिल्कुल ईजी है सर। चैप्टर फर्स्ट और आपका चैप्टर सेकंड, तो एक चैप्टर दो दिन के लिए चलाना है, क्योंकि हमारे पास चैप्टर कितने पंद्रह, दिन कितने तीस, तो एक चैप्टर दो दिन प्रिपेयर करना है। तो जो चैप्टर फर्स्ट है सर, उसके अंदर तीस मिनट थ्योरी प्रैक्टिस आधे पार्ट की, उसके अंदर के डायग्राम की प्रैक्टिस दस मिनट, और आपको तीन क्वेश्चन बीस मिनट में राइटिंग प्रैक्टिस करके देखनी है। ठीक है, उसी प्रकार से डे टू में चैप्टर फर्स्ट ही लेना है, क्योंकि डे वन में हमने आधा कंप्लीट किया है, डे टू में फिर से बचा हुआ आधा कंप्लीट करेंगे। उसमें तीस मिनट आपको थ्योरी रीडिंग करनी है, दस मिनट की आपको डायग्राम प्रैक्टिस करनी है और तीन क्वेश्चन बीस मिनट की राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। शुरुआत में राइटिंग प्रैक्टिस आप जो है वो ओपन बुक भी कर सकते हो, ठीक है, मतलब बुक से आप देखकर आंसर भी लिख सकते हो, कोई उसमें नहीं है, लेकिन प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस करनी है। अगर आपने ये जो शेड्यूल मैं बता रहा हूँ, अगर आपने अगले तीस दिन तक इसको फॉलो किया तो डेफिनेटली आपको स्कोर बिल्ड होगा, आपका स्कोर बढ़ेगा। अगर आपने अब भी कुछ नहीं किया तो हो सकता है आपका फ्लो बिगड़ जाए, आपका मार्क्स अच्छे से नहीं आए, क्योंकि साल भर में आप कितना पढ़ाई कर रहे हो उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि एग्जाम के पहले एक महीने आपका मेंटेलिटी क्या है, आपका प्रिपरेशन क्या है, आपका शेड्यूल क्या है, उसके लिए ये चीज़ ज़रूरी है, है कि नहीं। उसके बाद चैप्टर टू सेम दो दिन, मतलब दिन तीसरा और दिन चौथा चैप्टर टू पढ़ेंगे, उसमें थियरी रीडिंग तीस मिनट, दस मिनट आपका डायग्राम की प्रैक्टिस और बीस मिनट आपको थ्री क्वेश्चन की राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। उसी प्रकार से डे फोर तक हो गया आपके दो chapter, okay, day five and day six में हो गया आपका तीसरा चैप्टर, ये दूसरा हो गया। तीसरा चैप्टर में भी सेम एज it is सबके लिए वही है कि तीस मिनट थियरी प्रैक्टिस, थियरी मतलब रीडिंग, दस मिनट डायग्राम प्रैक्टिस और बीस minute question answer practice, right. तो उसी प्रकार से अगर दस दिन की बात करें तो दस दिन में आपके कितने हो जाएंगे, पांच चैप्टर हो जाएंगे, ठीक है नहीं, पांच चैप्टर। उसके बाद ग्यारह बारह बारह दिन में हो जाएंगे आपका छः चैप्टर, तेरह और चौदह दिन में हो जाएगा सातवां चैप्टर, पंद्रह और सोलह में आठवां चैप्टर, ओके, सत्रह और आठवां में नौवां चैप्टर, उन्नीस और बीस में हो जाएगा आपका दस चैप्टर।
और बाकी इक्कीस बाईस में ग्यारह, बाईस तेईस में बारह, पच्चीस छब्बीस में तेरह, ओके, सत्ताईस अट्ठाईस में हो गया फोर्टीन, चौदहवा चैप्टर, और लास्ट में ट्वेंटी नाइन थर्टी में हो जाएगा आपका पंद्रह चैप्टर। तो टोटल कितने चैप्टर आपको? पंद्रह ही चैप्टर, ये चीज़ ध्यान में रखना है। और पासिंग ईजी है, अगर पासिंग का डर है आपको तो मैं बताना चाहूँगा पास होना बहुत ईजी है, कुछ हार्ड नहीं है, क्योंकि पता है आपको सत्तर मार्क का थ्योरी होता है, तीस मार्क का प्रैक्टिकल होता है, दोनों को मिला मिला दे तो हमको मिल जाएंगे सौ मार्क। तो देख सकते हो आप, जो थ्योरी आप रीडिंग करते हो इससे आपका कंसेप्ट बिल्ड होता है। जो डायग्राम की प्रैक्टिस कर रहे हो तो डायग्राम क्या है, मैक्सिमली अगर बात करें तो चार पाँच मार्क्स आपको डायग्राम से मिल जाएंगे। एक तो तीन मार्क का डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आएगा और बड़े बड़े क्वेश्चन में डायग्राम निकालना कंपलसरी है, तो वो एक आधा एक मार्क कैरी करता है थ्योरी क्वेश्चन में, बड़े क्वेश्चन में, तो वो वहाँ पे चार पाँच मार्क्स वो क्लियर हो जाएंगे। और राइटिंग प्रैक्टिस क्या होगा आपका, एक तो लिखने का स्पीड बढ़ेगा, दूसरी चीज़ लिखते समय आप उसको रीड करोगे, अंडरस्टैंड करोगे तो आपकी अंडरस्टैंडिंग पावर भी बढ़ेगी। और लास्ट में आपको समझ में आ जाएगा कि तीस दिन होने के बाद यस मुझे बायोलॉजी आती है, ये कॉन्फिडेंस आएगा, और वही कॉन्फिडेंस बहुत ज़रूरी है। कॉन्फिडेंस, अगर आपने मान लिया कि हम हार गए तो आप हार जाओगे, और अगर आपने ठान लिया कि हम जीत गए या फिर हम जीत जाएंगे तो आप जीत जाओगे। तो वो कॉन्फिडेंस ज़रूरी है। कॉन्फिडेंस आता है प्रैक्टिस से। एक चीज़ हमेशा से याद में रखना है, प्रैक्टिस करोगे तो कॉन्फिडेंस आएगा, कॉन्फिडेंस के जोर पर हम पूरी दुनिया को जीत सकते हैं। तो ये चीज़ अच्छे से ध्यान में रखना है। अगर आपको लगता है कोई बोलता है कि आप पास नहीं हो पाओगे तो उसके ऊपर बिल्कुल विश्वास नहीं करना है। एक वक्त ऐसा आएगा कि आप खुद को लगेगा कि मैं पास नहीं हो सकता, फिर भी खुद के ऊपर विश्वास नहीं करें करना है, क्योंकि आपके अंदर बहुत पोटेंशियल है, आप कुछ भी कर सकते हो। ये चीज़ ध्यान में रखना है। ये सिर्फ एक एग्ज़ाम है, ये हमारी लाइफ डिसाइड नहीं करती, ये हमारा फ्यूचर डिसाइड नहीं करती। लेकिन मुझे लगता है कि आने वाला समय जो हमारे पास है उसमें अगर हमने अच्छे से प्रिपरेशन किया तो मेक श्योर अच्छा परसेंटेज हमको आ जाएगा क्लास ट्वेल्थ में। ठीक है, तो ये चीज़ आपको क्या करनी है, ध्यान में रखनी है। पंद्रह दिन नहीं सर, पंद्रह चैप्टर तीस दिन, दो दिन में एक चैप्टर कंप्लीट करना है और दो दिन में दो घंटे पढ़ाई करनी है, हर दिन एक घंटा पढ़ाई करनी है। तो बायोलॉजी को अगर आपने हर दिन एक घंटा पढ़ाई किया और ये राइटिंग प्रैक्टिस में कौन से क्वेश्चंस पिकअप करने हैं, जो कि आईएमपी क्वेश्चंस है, जो हमारे वीडियो में हमने एक्सप्लेन किए हैं, वीडियो में आपको दिख जाएगा, प्लेलिस्ट भी है, प्लेलिस्ट सेक्शन में भी दिख जाएगा। तो अगर आप इतना सारी चीज़ें करते हो तो मुझे लगता है एक लास्ट जो पार्ट है आपका वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा और आप अच्छा स्कोर कर पाओगे। I hope आपको ये जो स्ट्रैटेजी है, ये डे वाइज प्लान अच्छा लगा होगा। अगर ये प्लान आपको अच्छा लगा है, वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। इसी के साथ ही साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay motivate, thank you so much.